TDS classes में आपका स्वागत है। पहले हम लोगों ने पुरातात्विक स्रोत को पढ़ चुके हैं, है ना। इससे भी पहले हम लोगों ने साहित्यिक स्रोत को बहुत सारे डिटेल के साथ समझे थे, है ना। साहित्यिक स्रोत में हम लोग धार्मिक साहित्य और गैर धार्मिक साहित्य दोनों को अच्छी तरह से समझे थे, ठीक है। इसके बाद हम लोग पुरातात्विक स्रोत को पढ़ रहे थे। इस वीडियो में हम लोग विदेशी यात्रा के विवरण मतलब विदेशी स्रोत को पूरे डिटेल से जानेंगे, ठीक है। तो अब हम लोग विदेशी स्रोत को अच्छी तरह से जान लेते हैं ना। पुरातात्विक स्रोत और साहित्यिक स्रोत के साथ साथ ही विदेशी स्रोतों से भी हम लोगों को बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है, है ना। विदेशी स्रोत से राजाओं का नाम और तिथि क्रम के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है। अध्ययन की सुविधा के लिए हम लोग विदेशी स्रोत को तीन भागों में बांट कर पढ़ते हैं। विदेशी स्रोत साहित्यिक स्रोत ही पढ़ रहे हैं ना, साहित्यिक स्रोत जो था उसमें किताब उताब के बारे में पढ़ते थे। ये भी जो विदेशी स्रोत है ना, वो क्या था कि विदेश, विदेशी से जो लोग, विदेश से लोग मतलब जो देश है यूनान से या चीन से या अरब से, यहाँ से जो देश भारत में आए, यहाँ से जो लोग थे महान महान जो आदमी थे वो भारत में आए और यहाँ पे रहे और यहाँ पे रहने के बाद जो जो देखें, है ना, उन सबको अपने किताब में लिखें, ग्रंथ में लिखें, है ना। तो उन्हीं से हम लोगों को यहाँ के बारे में, भारत के बारे में उस वक्त में जिस वक्त आए थे ना, उस वक्त के राजा महाराजा, राजा महाराजा जो है उनके बारे में हमको, उनके डेट के बारे में भी जब वो लिखते थे कि हाँ इन, इन दिन या इस दिन ये युद्ध हुआ था, तो हम लोगों को, है ना, उनके युद्ध उद्ध के बारे में या फिर जो भी कुछ है ना, हमको पता चलता है इन जो है यूनानी कह सकते हैं विदेशी स्रोत के माध्यम से, है ना। तो विदेशी स्रोत समझ लीजिए ये भी एक किताब ही होता है, लेकिन ये भारत के लोगों लोग भारत के लोगों ने नहीं लिखा है ना, इसलिए हम लोग इसको भारत के जो साहित्यिक स्रोत जो था ना, साहित्यिक स्रोत, उसमें हम लोग नहीं पढ़ते हैं इसको। इसको हम लोग एक अलग ही बांट दिए, कैटेगरी कर दिए, एक अलग ही कर दिए हैं, उसमें हम लोग इसको बोलते हैं विदेशी यात्रा के विवरण, है ना। इसको कह सकते हैं विदेशी स्रोत, है ना। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे यूनानी ग्रंथ, मतलब यूनान का जो भी किताब होगा, यूनान के जो भी लोग भारत आए या भारत में रहे या रहने के बाद जो भी किताब लिखें उसको हम बोलेंगे, क्या बोलेंगे, यूनानी ग्रंथ, है ना। तो हम लोग पहले यूनानी ग्रंथ को जान लेंगे, फिर उसका चीनी ग्रंथ, मतलब चीन के लोग यहाँ पे आए, यहाँ पे रहने रहें और यहाँ पे जो भी कुछ देखे वो अपने पुस्तक में लिखे, तो उन्हीं को पुस्तक को हम लोग पढ़ेंगे, तो उसको बोला जाता है चीनी ग्रंथ, ठीक है। उसके बाद अरब के लोग आए हैं, यहाँ पे रहे हैं, तो उसको क्या बोला जाता है, अरबी ग्रंथ बोला जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग अब जान लेते हैं यूनानी ग्रंथ के बारे में, ठीक है। तो उसमें सबसे पहला नंबर पर जो बुक है वो हम लोग पढ़ेंगे हिस्टोरिका को, ठीक है। ये हिस्टोरिका एक यूनानी ग्रंथ है, है ना। तो इस हिस्टोरिया, इस हिस्टोरिका जो है इसके लेखक कौन है, तो हेरोडोटस है, ठीक है। और इन्हीं हेरोडोटस को, है ना, इति-, इतिहास का पिता कहा जाता है। क्या कहा जाता है, इतिहास का पिता कहा जाता है हेरोडोटस को, है ना। अब यहाँ से सवाल बनती है कि हेरोडोटस को ही क्यों इतिहास का पिता कहा जाता है, क्योंकि ये सबसे पहले है ना, कोई भी गुजरा हुआ बात था ना, उनको ये डेट के साथ लिखना शुरू किए थे, ठीक है, इसलिए इनको कहा जाता है। और ये खास बात इसलिए है कि देखिए देखिए इतिहास कहते किसको, सबसे पहले ये जान लीजिए। कोई भी, कोई भी समय गुजर गया उसको इतिहास नहीं कहते हैं, ठीक है। इतिहास का अगर देखा जाए, अगर कोई परिभाषा, तो यही ना लिखा रहता है कि गुजरे हुए समय का अध्ययन इतिहास कहलाता है, बीता हुआ समय के अध्ययन को इतिहास कहलाता है। नहीं, देखिए जो समय गुजर गया उसको इतिहास कहेंगे ही, लेकिन गुजरा हुआ समय, जो गुजर गया समय, उसका हमारे धार्मिक धर्म पर, हमारे धार्मिक पर, हमारे संस्कृति पर, हमारे राजनीतिक पर, हमारे देश पर, है ना, प्रभाव पड़ता है, इम्पैक्ट पड़ता है, तभी उसको हम लोग क्या कहते हैं, इतिहास कहते हैं। ऐसे हम कल ट्यूशन पढ़ाने गए थे या स्कूल गए थे या कहीं भी गए थे तो वो इतिहास नहीं होगा, समझ में आया? हम कल कुछ किए लेकिन उससे हमारे देश पर आ, क्या पड़ा है, कुछ ना कुछ देश पे फर्क पड़ा होगा, इम्पैक्ट पड़ा होगा, तभी उसको इतिहास कहेंगे। जैसे कि कोरोना, इसे हमारे देश पे, राजनीति पे, हमारे अर्थव्यवस्था पे, हमारे समाज में, हमारे धार्मिक स्थिति में, इन सब में प्रभाव पड़ा था। इसके वजह से कोरोना, हाँ, ये इतिहास में इसको लिखा जा सकता है, इसको हम लोग पढ़ेंगे ही बाद में, है ना। तो इसको हम लोग इतिहास कहेंगे। तो इतिहास किसको कहा जाता है या किसको कहते हैं, तो गुजरा हुआ समय को इतिहास कहते हैं, लेकिन उस गुजरा हुआ समय का कोई असर पड़े हमारे समाज पे, हमारे धर्म पे, हमारे अर्थव्यवस्था पे, हमारे राजनीति पे, है ना, हमारे देश पे, उसी को इतिहास कहा जाता है। इतिहास किसे कहते हैं, तो इतिहास अतीत का अध्ययन को इतिहास कहते हैं, पर, पर उस पर कोई इम्पैक्ट पड़ा हो, ठीक है। तो इतिहास सबसे पहले जो इतिहास जो लिखे हैं, है ना, मतलब कोई भी बात को एकदम डेट के साथ लिखे हुए हैं, गुजरा हुआ बात को एकदम डेट के साथ लिखे हैं, तो वो लिखने वाले सबसे पहले जो आदमी थे वो, वो हेरोडोटस थे, वो यूनान के थे, है ना। और वो किस भाषा में लिखे थे, तो वो यूनान का ही एक क्षेत्रीय भाषा था, आयोनिक भाषा में सबसे पहले वो लिखे थे, एकदम डेट के साथ वो एक गुजरा हुआ बात को, है ना, लिखे हुए थे, ठीक है। सबसे पहले वो लिखे, इसलिए उनको क्या बोला जाता है, हिस्ट्री के पिता बोला जाता है, ठीक है। तो जो लिखे थे उनके बुक का नाम क्या था, जिस बुक में लिखे थे वो, या फिर समझ लीजिए जिस, जिस चीज़ में लिखे थे उनका वो नाम रख दिया हिस्टोरिका, है ना। तो इसलिए उस बुक को क्या बोला जाता है, हिस्टोरिका बोला जाता है। और इस हिस्टोरिका में भारत के बारे में भी जिक्र किया गया है, ठीक है। और इसमें बताया भी गया है कि भारत और फारस के बीच जो व्यापार संबंध हुआ था ना, इसके बारे में उल्लेख किया गया है इस हिस्टोरिका बुक में, ठीक है। अच्छी तरह से आप लोग को उम्मीद करते हैं कि समझ में आ गई होगी, है ना, कि ये जो हिस्टोरिका बुक है इनके लेखक का नाम हेरोडोटस है और ये हेरोडोटस यूनान के थे और ये हिस्ट्री के पिता कहे जाते हैं, हिस्ट्री के इतिहास के जनक कहे जाते हैं। क्यों कहे जाते हैं? क्योंकि ये सबसे पहले डेट के साथ बीता हुआ बात को लिखना शुरू किए थे, मतलब डेट के साथ कोई भी घटनाक्रम को लिखना शुरू किए थे, इसलिए इसको इतिहास के जनक कहा जाता है। क्योंकि सबसे पहले यही जो सबसे पहले कोई भी काम को शुरू करता है उसी को ना आदमी याद रखता है, सबसे पहले ये शुरू किए हैं, है ना, इसलिए इनको बोला जाता है इतिहास के पिता बोला जाता है, ठीक है। लगभग ये 500 ईसा पूर्व में ही लिखे थे, है ना, समझ में आ गया होगा, है ना। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं। दूसरा बुक है हिस्ट्री ऑफ द वार, है ना, हिस्ट्री ऑफ द वार के बारे में जान लेते हैं। इससे भारत का सिकंदर के आक्रमण करने का जानकारी प्राप्त होता है, ठीक है। सिकंदर महान थे, है ना, खैबर दर्रा से होकर 326 ईसा पूर्व में भारत पर आक्रमण किया था, है ना। तो इनसे हमको जानकारी कहाँ से मिलता है? तो ये हिस्ट्री ऑफ द वार जो ग्रंथ है, तो इन ग्रंथों के मदद से भी हम, मतलब ये जो ग्रंथ है हिस्ट्री ऑफ द वार, इस ग्रंथ से हम लोग को जानकारी मिला है कि और भी चीज़ से मिला है, अभिलेख से भी मिला है, और भी चीज़ से मिला है, पर इस ग्रंथ से भी हम लोग को जानकारी मिला है कि जो सिकंदर जो महान थे वो भारत पर आक्रमण किया था, है ना। खैबर दर्रे से होकर ये 326 ईसा पूर्व में ये भारत पर आक्रमण किया था। तो हमको जानकारी ये हिस्ट्री ऑफ द वार ग्रंथ से भी मिलता है। ये तो क्या है साहित्य, ये क्या एक स्रोत है, इन्हीं की मदद से हम लोग को जानकारी मिला होगा। और हमको एक चैप्टर के रूप में, हम लोग सिकंदर जो है उनके एक चैप्टर के रूप में पढ़ते हैं, तो पढ़ते तो वो कहाँ कहाँ वो कहाँ से हमको जानकारी मिला है? तो इन्हीं चीज़ों की मदद से जानकारी मिला है, ठीक है। अब हम लोग दूसरा जो ग्रंथ है यूनानी ग्रंथ को जान लेते हैं, इंडिका है। इंडिका एक यूनानी ग्रंथ है ना, इसके बारे में जान लेते हैं। सिकंदर महान का सेनापति सेल्यूकस निकेटर के राजदूत मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के राज दरबार में लगभग सात वर्षों तक रहा था, है ना। इससे इसने जो कुछ भी देखा उसको इंडिका नामक ग्रंथ में संक, संकलित किया था। मतलब ये जो मेगास्थनीज जो है वो जो भी कुछ देखे हैं वो क्या किए कि अपने ग्रंथ में, इंडिका नामक जो ग्रंथ है उसमें क्या किए, संकलित किए थे। लेकिन मेगास्थनीज ने यूनानी दृष्टिकोण को अपनाते हुए इसकी रचना की थी, क्योंकि वह भारतीय समाज को पूर्ण रूप से समझ नहीं सका था, है ना। इस, इसके अनुसार इस जो पुस्तक में जो लिखे हैं इनके अनुसार भारत में अकाल नहीं पड़ता था। जो ये मेगास्थनीज जो अपने पुस्तक में लिखे हैं, सेल्यूकस निकेटर के जो राजदूत है मेगास्थनीज, है ना, तो ये अपने पुस्तक में लिखते हैं, इंडिका जो पुस्तक उस पुस्तक में लिखते हैं कि भारत में अकाल नहीं पड़ता है, है ना, भारत में दास प्रथा नहीं था, है ना। इनके अनुसार भारत में समाज सात भागों में विभाजित था। मौर्य नगर प्रशासन के बारे में सबसे विस्तार पूर्वक उल्लेख इंडिका में ही किया गया है, है ना। मतलब मौर्य जो मौर्य नगर प्रशासन के बारे में बहुत विस्तार पूर्वक से जो उल्लेख किया गया है इन्हीं इंडिका पुस्तक में किया गया है, ठीक है। तो इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है? तो मेगास्थनीज। मेगास्थनीज कौन थे? वो सेल्यूकस निकेटर के राजदूत थे, ठीक है, सेल्यूकस निकेटर के राजदूत थे, ठीक है। तो ये इंडिका पुस्तक के बारे में जान लिए। अब हम लोग आगे पुस्तक के बारे में जान लेते हैं ना, नेचुरल हिस्टोरी का एक पुस्तक, इस पुस्तक के बारे में जान लेते हैं। इस पुस्तक में पेड़ पौधे, पशु पक्षी के साथ साथ वाणिज्य व्यापार का उल्लेख किया गया है। भारत और रोम के बीच व्यापारिक संबंधों का विस्तार पूर्वक से उल्लेख किया गया है, ठीक है। प्लिनी ने रोम से सोने के निर्यात पर दुख प्रकट किया है। प्लिनी के अनुसार, है ना, इसी तरह अगर मतलब निर्यात किया जाएगा तो केवल दस साल में ही रोम से सोना पूरा यहाँ पे प्राप्त हो जाएगा, मतलब वहाँ पे समाप्त है, यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अब हम लोग आगे बुक भूगोल एक बुक है, इन बुक इन बुक के बारे में जान लेते हैं, है ना। इस पुस्तक में भारत और विदेश के विदेशों के साथ साथ व्यापारिक संबंधों के साथ साथ भूगोल के बारे में भी उल्लेख किया गया। एक भूगोल जो पुस्तक है, इस पुस्तक में भारत और विदेशों के साथ साथ व्यापारिक संबंधों के अतिरिक्त भूगोल के बारे में भी उल्लेख किया गया है।
है ना। तो ये जो भूगोल है इनके लेखक कौन है? टालमी है ना। तो एग्जाम में ये पूछे जा सकते हैं कि ज्योग्राफी का या भूगोल के जो लेखक कौन है? टालमी है, ठीक है। इंडिका के कौन लेखक थे? तो इंडिका के जो लेखक थे मेगास्थनीज थे, ठीक है। या हिस्ट्री ऑफ द वार के लेखक कौन थे? आ, कौन थे? आरिस्टोबुलस थे, ठीक है। और हिस्टोरिका के लेखक तो हेरोडोटस के बारे में जानते ही हैं, है ना। आगे हम लोग विश्व भूगोल की पुस्तक है, इस पुस्तक के बारे में जान लेते हैं, है ना। तो इसमें हमें इसमें भी भारत में भूगोल के साथ साथ व्यापारिक संबंधों का उल्लेख किया गया है। Periplus of the Erythraean Sea जो पुस्तक है, इस पुस्तक के, के जो लेखक है वो मतलब अज्ञात, कोई यूनानी है पर पता नहीं कि कौन है, मतलब अज्ञात यूनानी कह सकते हैं, मतलब उसके लेखक कौन है आज तक ये पता नहीं चल पाया है, ठीक है। इस पुस्तक में भी भारत में भारत के जलमार्ग से संबंधित विस्तारपूर्वक उल्लेख किया गया है, ठीक है। इसका उल्लेख कोई, इसका जो लेखक है कोई अज्ञात यूनानी था। इस पुस्तक को व्यापारियों का गाइड बुक भी कहा जाता है, ठीक है। तो एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि व्यापारियों का गाइड बुक किससे कहा जाता है, तो ये Periplus of the Periplus of the Erythraean Sea जो पुस्तक है इसको व्यापारियों का गाइड बुक भी कहा जाता है। और इसके लेखक क्या है, कोई यूनानी है पर पता नहीं है ना, तो कह सकते हैं अज्ञात, अज्ञात यूनानी है, मतलब पता नहीं है, है ना। तो बस इतना ही था यूनानी ग्रंथ जो बहुत ज़्यादा फेमस फेमस पुस्तक थे, इसके बारे में जान है ना। अब हम लोग चीनी ग्रंथ के बारे में जान लेते हैं, मतलब जो चीन के जो फेमस फेमस पुस्तक है ना उसको जान लेते हैं, है ना। मतलब चीन के लोग जो भारत में आए और यहाँ पे जो भी कुछ देखें उसको लिखें, है ना, और उन्हीं को हम लोग पढ़ेंगे, उस वक्त के बारे में हम लोग को जानकारी हो जाएगा, है ना। इस ग्रंथ के अंतर्गत सभी चीनी यात्री बौद्ध धर्म के बारे में अधिक जानकारी के लिए और बौद्ध धर्म से संबंधित ग्रंथों को संग्रहित करके अपने साथ ले जाने के लिए आए थे, है ना, जिनमें कुछ महत्वपूर्ण पुस्तक के बारे में अब हम लोग जान लेते हैं। पहला पुस्तक क्या है? फो क्यों की, ठीक है, क्या है? फो क्यों की, है ना। इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के जो लेखक हैं वो फाहियान है, फाहियान है, ठीक है। तो एग्जाम में पूछा जा सकता है कि फो क्यों के पुस्तक के लेखक कौन है, तो फाहियान है, ठीक है। फाहियान पहला चीनी यात्रा था जिसने भारत, भारत की यात्रा किया था, ठीक है। तो एग्जाम में पूछा जा सकता है कि भारत पर पहला चीनी यात्रा कौन, सबसे पहले चीन का कौन व्यक्ति भारत में आके भारत में आया था, है ना। तो ये फाहियान जो है वो चीनी यात्रा, पहला चीनी यात्रा था, ठीक है। फाहियान के अनुसार गुप्त काल में दैनिक, दैनिक लेन देन में कौड़ियों का प्रयोग किया जा सकता है, ठीक है। तो ये फाहियान के अनुसार हम लोग को पता चला कि गुप्त काल के जो लोग थे या गुप्त काल में जो लेन देन होता था, है ना, वो कौड़ियों का प्रयोग होता था, कौड़ियों की मदद से ही लेन देन होता था, ठीक है। इसके बाद अठारह ईस्वी में यात्रा किया था, भारत की यात्रा किया था, ठीक है। अब हम लोग दूसरा बुक है ना सी यू की के पुस्तक के बारे में जान लेते हैं, सी यू की पुस्तक के बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहले मेन बात यह जान लेते हैं कि सी यू की के पुस्तक जो है, सी यू की पुस्तक का नाम देख लीजिए क्या है, सी यू की। इस पुस्तक के लेखक वेन सांग है, ठीक है। तो सी यू की पुस्तक जो है इसे वेन सांग की यात्रा वृत्तांत भी कहा जाता है। तो ये एग्जाम में पूछा जा सकता है कि वेन सांग की, यात्रा वृत्तांत किसे कहा जाता है है ना? तो सी यू की जो ग्रंथ है इसको कहा जाता है, ठीक है। या पाश्चात्य संसार का लेख भी इसको कहा जाता है, ठीक है। इसके लेखक वेनसांग हर्षवर्धन के समय, हर्षवर्धन के समय कब? तो छः सौ उनतीस ईसा पूर्व से लेके छः सौ चौवालीस ईसा पूर्व में, है ना, तक, है ना, भारत आए हुए थे, है ना। ये वेनसांग जो थे, इनके सम्मान में ही हर्षवर्धन ने कन्नौज में पांचवी बौद्ध संगीति का आयोजन किया था, ठीक है। वेनसांग ने नालंदा विश्वविद्यालय में छः वर्षों तक अध्यापन अध्ययन किया था, ठीक है। फिर अध्यापन भी किए, फिर उसके बाद यहाँ पे वो पढ़ाना भी शुरू कर दिए, ठीक है। छः वर्षों तक यहाँ पे पढ़े, फिर इसके बाद यहाँ पे वो पढ़ाना शुरू कर दिए, है ना। इन्हें यात्रियों का राजकुमार और नीति का पंडित भी कहते हैं। तो एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि यात्रियों का राजकुमार किन्हें कहा गया है या फिर किन चीनी यात्री को कहा गया है, तो ये वेनसांग को कहा गया है। या फिर ये भी पूछा जा सकता है कि नीति का पंडित किनको कहा गया है, तो नीति का पंडित किनको कहा गया है, तो ये वेनसांग को कहा गया है, ठीक है। वेनसांग की जीवनी को इनके मित्र वहविली वह विली ने लिखा था। तो ये वेनसांग के बारे में अगर आ, कोई मतलब वेनसांग के बारे में पूरी डिटेल से उनके जीवन के बारे में पूरी बात जो लिखा है, उन्हीं के एक दोस्त थे वह वह विली थे, वही लिखे थे, ठीक है। अब हम लोग काउ फो काउ साचू पुस्तक का नाम देख लीजिए। चाइनीज चाइनीज किताब है तो उन्हीं के हिसाब से नाम होगा, है ना। क्या है? काउ फो काओ सांग चून। तो इनके पुस्तक जो है, इन ग्रंथ है, इनके ग्रंथ के लेखक के नाम कौन क्या है? इत सिंह है, ठीक है। काउ फो काउ फो काओ सांग चुन, है ना। तो ये पुस्तक के लेखक कौन है? इत सिंह है, ठीक है, है ना। तो इसके बारे में, इस पुस्तक से हमें क्या जानकारी मिलती है भारत के बारे में, इसको जान लेते हैं, है ना। तो इसे बौद्ध धर्म के इसे बौद्ध धर्म के सार संग्रह भी कहा जाता है। तो देखिए खास बात यहाँ से भी एग्जाम में एक सवाल पूछा जा सकता है कि बौद्ध धर्म के सार संग्रह किसे कहा जाता है, तो ये ये पुस्तक है काउफो काओ सांगचुन जो पुस्तक है इनको कहा जाता है, इसको कहा जाता है, ठीक है। इस सिंह एक चीनी यात्रा था। यह त्रिपिटक की 400 प्रतियां मतलब फोटोकॉपी है ना, प्रतियां, है ना। तो ये जो इत्सिंग थे ना, वो त्रिपिटक जो किताब है उसका 400 कॉपी करके अपने साथ चीन ले गए थे। देखिए ये बौद्ध धर्म को कितना कह सकते हैं, कितना मानते थे, है ना। इसलिए ये कहा कि, कि त्रिपिटक को 400 कॉपी किए। त्रिपिटक जो ग्रंथ है, है ना, त्रिपिटक सुत्तपिटक ये सब जो ग्रंथ है ना, तो ये त्रिपिटक को 400 कॉपी किए और अपने साथ चीन ले गए, है ना। इस सिंह ने 7वीं शताब्दी में भारत की यात्रा की थी जब बौद्ध धर्म का पतन शुरू हो गया था, है ना। अब हम लोग एक और पुस्तक के बारे में जान लेते हैं जो चीनी ग्रंथ का जो पुस्तक है, क्या है, कांगयूर तोंगयूर जो पुस्तक है, इस पुस्तक के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले इस पुस्तक के लेखक कौन है, तो लामा तारानाथ, है ना। इसके बाद हम लोग इस पुस्तक के बारे में जान लेते हैं। इस पुस्तक को बौद्ध धर्म का इतिहास कहा गया है, ठीक है। तो ये जो कंगयूर तंग्यूर जो पुस्तक है, इस पुस्तक को बौद्ध धर्म का इतिहास कहा गया है। क्या कहा गया है? बौद्ध धर्म का इतिहास कहा गया है। लामा तारानाथ तिब्बत के बौद्ध भिक्षु थे जिन्होंने बौद्ध ग्रंथ की रचना की थी, ठीक है। अब हम लोग अरबी ग्रंथ के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। तो अरबी ग्रंथ में मात्र एक पुस्तक को शामिल किया गया, मतलब अरब से जो लोग आए भारत पे भारत पे रहें और यहाँ के बारे में कुछ भी जो लिखे ना, तो वैसा जो बुक था ना, तो एक ही बहुत ही महत्वपूर्ण बुक है, क्या है? किताबुल हिंद या तहकीक हिंद। ये पुस्तक एक ही बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है, तो हम लोग किताबुल हिंद या तहकीक हिंद पुस्तक के बारे में अच्छी तरह से जान लेते हैं, ठीक है। इस पुस्तक के लेखक अल बिरूनी के बचपन का नाम अबू रिहान था, ठीक है। तो ये एग्जाम में भी सवाल पूछा जा सकता है, किताबुल हिंद या तहकीक हिंद जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है? तो अल बरूनी है। क्या है? अल बरूनी है, ठीक है। तहकीक हिंद या किताबुल हिंद जो पुस्तक है, इस पुस्तक के लेखक या ये ग्रंथ है, ग्रंथ पुस्तक दोनों सेम है ना, तो ग्रंथ या पुस्तक के जो लेखक कौन है? तो अल बरूनी है। यह अल बिरूनी के बचपन का नाम क्या था? अबू रिहान था, ठीक है। यह महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। तो ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि अल बरूनी किसके साथ भारत आया था? तो ये महमूद गजनवी के साथ भारत ये आया था, ठीक है। इस पुस्तक की रचना ग्यारहवीं सदी में किया गया था, जिसमें सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक, आर्थिक, कला एवं संस्कृति, विज्ञान, है ना, तकनीक, भारतीयों की रीति रिवाज और जीवन से संबंधित सभी आवश्यक बातों का उल्लेख किया गया इस पुस्तक में। कौन पुस्तक? तो अल किताबुल हिंद जो पुस्तक है, इस पुस्तक में भारत के, है ना, सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक, आर्थिक, कला, विज्ञान, संस्कृति, तकनीक, भारतीय रीति रिवाज, इन सब जो बारे, इन सब के बारे में, है ना, इस किताब में बहुत ही एकदम आवश्यक बातों का उल्लेख किया गया है, है ना। तो इन देखिए, अब हम किताबुल हिंद किताब को पढ़ेंगे। इस किताब में हम लोग को उस वक्त जब ये आया था, आए थे जो, तो उस वक्त हम लोग, हम लोगों को ये जो जो देखें या फिर जो जो ये देखे होंगे, है ना, वही तो लिखे होंगे ना। तो उस वक्त हम लोग तो थे नहीं, लेकिन उस वक्त के बारे में हम लोग को जानकारी मिल जाएगा। ये अरबी ग्रंथ जो है अल किताबुल हिंद या तहकीक हिंद जो पुस्तक है, इस पुस्तक से हम लोग को जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। इस पुस्तक के अनुसार भारत में जाति का निर्धारण माता की जाति से होता था। ये भी बात पता चला, जैसे कि अभी, अभी किसी की जाति का निर्धारण उसके पिता के जाति से क्या होता है ना, उसके पिता की जाति से किया जाता है, है ना। लेकिन, लेकिन जब ये आए थे तब देखें कि आ, किसी के जाति का जो निर्धारण किया जाता है उसकी माता के जाति से, मतलब उसकी अम, उसकी अम्मी या उसकी माता जो जाति है उसका बेटा बेटी वही जात के होंगे, है ना। तो माता के हिसाब से उनके जाति का निर्धारित किया जाता था, ठीक है। इस पुस्तक का अंग्रेजी भाषा में अल-बिरूनी का भारत नाम से, है ना, ईसी चाउ, ईसी सचाउ ने अनुवाद किया था, है ना। तो इस पुस्तक का अंग्रेजी, अंग्रेजी भाषा में अनुवाद किसने किया था? तो ईसी चसाओ ने किया था। किसने किया था? ईसी सचाओ ने किया था, ठीक है। अल्बरूनी का भारत, है ना, नाम से इस पुस्तक का, अल्बरूनी का भारत जो पुस्तक, ये पुस्तक मतलब किताबुल हिंद या तहकीक हिंद जो पुस्तक है, इस पुस्तक का नाम अंग्रेजी में अनुवाद किया, कौन किया? तो ये ईसी सचाओ ने अनुवाद किया था, ठीक। इस प्रकार प्राचीन भारत के स्रोत के रूप में तीनों महत्वपूर्ण स्रोत, है ना, महत्वपूर्ण स्रोत थे जिनकी वजह से हम लोग को जानकारी मिली, है ना। क्योंकि किसी एक के बिना, किसी एक के बिना प्राचीन भारत के इतिहास का निर्माण नहीं हो सकता है, क्योंकि किसी एक के बिना प्राचीन भारत के इतिहास का निर्माण नहीं हो सकता है, है ना। तो हमें प्राचीन भारत के बारे में अगर जानकारी हमको अच्छी तरह से चाहिए तो हमें इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से पढ़ना ही होगा, है ना। मतलब इन सब स्रोतों के माध्यम से ही हम लोगों को प्राचीन इतिहास के बारे में अच्छी तरह से जानकारी हो पाती है हो, या हुई है, है ना। तो हम लोग आज, आज हम लोग अच्छी तरह से साहित्यिक स्रोत, पुरातात्विक स्रोत और इसके साथ आज हम लोगों ने, है ना, विदेशी यात्रा के स्रोत भी पढ़े, है ना। तो इसके साथ हम लोग का ये पूरा जो ऐतिहासिक काल के बारे में हम लोग को, ऐतिहासिक काल के बारे में हम लोग जो पढ़ेंगे, है ना, तो जो पढ़ेंगे तो वो वो सब जो जानकारी हम लोग को मिला है, जो भी पढ़ेंगे हम वंश के बारे में, राजा के बारे में, तो वो सब जानकारी हम लोग को जो मिला है, कहाँ से मिला है? तो उनके स्रोतों से मिला हुआ है, स्रोत से मिला हुआ है, है ना। तो कौन कौन स्रोत से मिला हुआ है? एक किताबों के मदद से मिला है हम लोग को जानकारी, दूसरा सामानों के मदद से, कोई भी जो चीज़ सब था पुरातात्विक स्रोत कहते हैं उसको, है ना, उसके मदद से मिला है। और तीसरा क्या था? विदेशी यात्रा, जो विदेश के जो लोग आए थे भारत में रहे और यहाँ पे जो भी, जो भी कुछ देखें या फिर यहाँ के बारे में जो भी कुछ लिखें, उनके किताबों के मदद से भी हम लोग को जानकारी मिला है ना। तो हम लोग ऐतिहासिक काल के बारे में जो भी जानकारी मिलता है, है ना, मतलब स्रोतों को, तो हम लोग जो तीन प्रकार के स्रोत थे, तीनों स्रोत को अच्छी तरह से जान लिए, है ना। अब हम लोग क्या करेंगे कि ये तो हम लोग का कंप्लीट हो गया, है ना। तो हम लोग का ऐतिहासिक काल का जो स्रोत था वो कंप्लीट हो गया, है ना। आगे हम लोग क्या कर लेंगे कि अब हम लोग ऐतिहासिक काल के बारे में पूरी डिटेल से जानना शुरू कर देंगे अच्छी तरह से, है ना। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग को ये अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कर दे, है ना। और बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को देखने के लिए। Thank you so much for watching this video.